Hello everyone, my name is Aditi Chaudhary. Welcome to my channel. अक्सर हमें अपनी डेली लाइफ में ऐसे सेंटेंसेस बोलने की ज़रूरत पड़ती है जैसे वक्त पर किसी का जोर नहीं, भगवान पर किसी का जोर नहीं, किस्मत पर किसी का जोर नहीं, ज़िंदगी और मौत पर किसी का जोर नहीं। ऐसे हिंदी के सेंटेंसेस को English में बोलने के लिए आइए देखते हैं कि कौन सा रूल फॉलो होता है। इसके रूल में सबसे पहले नो वन रूल्स ओवर आता है, जिसका मतलब होता है किसी का जोर नहीं चलता या फिर किसी का बस नहीं चलता। और लास्ट में हम नाउन में उस चीज़ को मेंशन करते हैं जिस पर जोर या बस ना चलने के बारे में हम अपने सेंटेंस में बात कर रहे हैं। चलिए अब कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं जिससे आपको इसका मतलब पूरी तरह से समझ में आ जाए। वक्त पर किसी का जोर नहीं या फिर वक्त पर किसी का जोर नहीं चलता या फिर वक्त पर किसी का बस नहीं चलता। तीनों का सेंस एक ही है, बस कहने में फ़र्क है। No one rules over time, no one rules over time. भगवान पर किसी का जोर नहीं। No one rules over God, no one rules over God. किस्मत पर किसी का जोर नहीं। No one rules over fate या फिर no one rules over destiny. आत्मा पर किसी का जोर नहीं चलता। No one rules over the soul, no one rules over the soul. उम्र पर किसी का जोर नहीं चलता। No one rules over age, no one rules over age. जिंदगी और मौत पर किसी का जोर नहीं। No one rules over life and death, no one rules over life and death. अब एक सेंटेंस आपके लिए, भावनाओं पर किसी का जोर नहीं। इसको हम English में कैसे बोलेंगे ये आप मुझे कमेंट्स में बताएं। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है और आपने इससे कुछ सीखा है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए अब हम मिलेंगे कल एक नए वीडियो में एक नए लेसन के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।